झारखंड विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने अभी बावन उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जिसमें 10 जो सिटिंग एमएलए थे उनका टिकट कट चुका है। अब देखने वाली बात होगी कि जो 10 उम्मीदवार थे अब वो किस रूप में से लेते हैं, क्योंकि वो सिटिंग एमएलए रह चुके हैं। अब वो क्या अकेले चुनावी मैदान में जाएंगे या फिर बीजेपी के सच्चे सिपाही के तौर पर काम करेंगे, ये देखने वाली बात होगी। जो बावन उम्मीदवार उतारे गए हैं उसमें तेरह युवाओं को तरजीह दी गई है, साथ ही पांच महिलाओं को भी जगह दिया गया है। जो दस नए चेहरे आए हैं उसमें बीजेपी को उम्मीद है कि जिन दस लोगों को जगह दी गई है वो वहां से जो दावेदारी पेश कर रहे थे उनकी दावेदारी मजबूत थी और वो वहां से ऐतिहासिक जीत हासिल कर सकते थे और बीजेपी का जो पैंसठ पार का लक्ष्य है उसमें अहम भागीदारी निभा सकते थे, इसलिए उन्हें बीजेपी में जगह दी गई है, तरजीह दी गई है, उन्हें वहां से उम्मीदवार बनाया गया है। लेकिन बीजेपी के लिए थोड़ी सी मुश्किल भी हो सकती है, क्योंकि जो लोग शामिल हुए थे उनमें एक नाम ऐसा है गढ़वा से गिरिनाथ सिंह जी, जिन्हें लोकसभा में भी कहा गया था कि उन्हें टिकट दिया जाएगा, उम्मीदवार बनाया जाएगा, लेकिन उन्हें उम्मीदवार नहीं बनाया गया, टिकट नहीं मिला, ना लोकसभा में ना विधानसभा में। तो अब वो क्या करते हैं, किस रुख जाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। वहीं शशिभूषण मेहता को लेकर भी कई सवालात खड़े हो रहे थे कि वहां पे कई ऐसे समुदाय के लोग हैं जो शशिभूषण मेहता को पसंद नहीं करते हैं, तो ऐसे देखने वाली बात होगी कि आखिर यहाँ पे बीजेपी कितनी मजबूत स्थिति में आती है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें कि कयास लगाए जा रहे थे कि जो झारखंड सरकार में मंत्री हैं उनका टिकट कट चुकता चुक कट सकता है, लेकिन ऐसी जो कयास थी उस पर पूर्ण विराम लग चुका है। कई ऐसे मंत्री भी इस टिकट में शामिल हैं, जैसे सीपी सिंह का नाम चल रहा था सबसे आगे की उम्र के लिहाज पे या फिर स्वास्थ्य के लिहाज पे उनका टिकट कट सकता है, लेकिन उन्हें एक बार फिर से बीजेपी ने मैदान में उतारा है। वहीं नवीन जायसवाल को लेकर, जो नवीन जायसवाल का सीट है हटिया, उसे हॉट सीट बना दिया गया। कई पेच फंस रहे थे, लेकिन नवीन जायसवाल आखिरकार हटिया के लिए ही चुने गए और हटिया उनके ही झोली में आई। वहीं अगर हम बात करें लुइस मरांडी को लेकर या फिर नीरा यादव को लेकर, इन तमाम लोगों को लेकर जो मिनिस्टर हैं झारखंड सरकार में, उनको लेकर भी कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन जो केंद्रीय नेतृत्व है उसने इस पूरे कयासों पर पूर्ण विराम लगा दिया है। लेकिन अभी भी उनतीस सीट ऐसे हैं जिसमें आजसू की भागीदारी अहम है कि अगर आजसू बीजेपी में शामिल होता है तो कितनी सीटें पर सहमति बनती है, क्योंकि अभी तक जो बातें सामने आई हैं सत्रह सीटों पर दावा कर रहा है आजसू की सत्रह सीट उसे चाहिए। अब बीजेपी के जो आला है, कमान है, वो कितनी सीटों पर मानते हैं, ये देखने वाली बात होगी। आज शाम या रात कहें कि दस पैंतालीस में वक्त दिया गया है, अमित शाह के आवास पर बैठकें होंगी, दोनों के बीच बातचीत होगी। अब देखने वाली बात होगी कि दोनों के बीच कितनी सीटों को लेकर सहमति बनती है। लेकिन वहीं हम दूसरी तरफ देखें, क्योंकि बीजेपी भी अब कहीं ना कहीं गठबंधन के मूड में है। लोहरदगा सीट पर अपने उम्मीदवार की घोषणा नहीं की है बीजेपी ने, हुसैनाबाद सीट पे नहीं की है, या चंदन क्यारी सीट बोले उस पर नहीं किया गया है, कांके सीट पर नहीं किया गया है। तो जिस सीट को लेकर पेंच फंस रहा था उस पर बीजेपी ने अभी उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की है। आज रात तक का इंतजार करना होगा, उसके बाद तस्वीरें साफ होंगी।